इसका न्यूस पॉइंट मेरे साथ आए पहले ये सुन लेते हैं कि उसका रिजर्टेशन पढ़ाने का संख्या पढ़े या कुछ और हो उसी के लिए भी भाव दिक रहा है अनुसी चाती जट चाती के संख्या बढ़े आए पर सोला परसेंट और एक परसेंट तो थोड़ा कभी परसेंट नहीं अनुसी चाती चाती तो नितीश कुमार कह रहे हैं कि जो भी ज़रुआ परसेंट परसेंट और इसकी शिंटा मत पर्रकार्टेशन परसेंट नहीं हैं कि जो भी जरूरी होगा पहले तो वो सारे दलों की बैठक बुलाएंगे और आंकड़े उनके सामने साजा करेंगे और फिर जो जरूरी होगा सरकार के लिए वो ये काम करेंगे और वो ये भी कह रहे हैं कि इस जंगणना से पता चला है कि किस जाती की संख्या कितनी तो नितीश कुमार ने ये भी बताये कि जाती आदारित गंड़ना को लेकर जल्दी ही बिहार विधान सभा के नौ दलों की बैठक बुलाई जाएगी और फिर इसका जो परिणाम आया है उसको इन दलों के साथ साजा किया जाएगा जब ये बैठक होगी और तब सारे दलों का क्या रुख रहता है खासकर बीजेपी क्या कहती है ये देखना दिल्चस्प होगा क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा कि बीजेपी और नितीश कुमार में हमेशा इसी बात की तना तनी रही है क्योंकि नितीश कुमार कहते रहे हैं कि जातिगत जंड़ना कराओ और बीजेपी जो है वो इस चीज़ से बच्चती रही है खेर लालू प्रसाद जो आर्जेडी प्रमुक हैं उन्हों ने भी इस पर ट्वीट किया है तो देख लेते हैं लालू जी का ये ट्वीट तो लालू जी कह रहे हैं कि आज गांधी जैनती पर इस एतियासिक शन के हम सब साक्षी बने हैं बीजेपी की अनेकों साजिशों कानूनी अर्चनों और तमाम शड्यंतर के बावजूद आज बिहार सरकार ने जाती आधारित सर्वे को रिलीस किया ये आकड़े वंचितों उपेक्षितों और गरीबों के समुचित विकास और तरक्की के लिए समग्र योजना बनाने एवं हाशिये के समूहों को आबादी के अनुपात में प्रतिनिदित्व देने में देश के लिए नजीर पेश करेंगे सरकार को अब सुनिश्चित करना चाहिए कि जिसकी जितनी संख्या उसकी इतनी उतनी हिस्सेदारी हो हमारा शुरू से मानना रहा है कि राजे के संसाधनों पढ़न्याय संगत अधिकार सभी वर्गों का हो केंद्र में 2024 में जब हमारी सरकार बनेगी तब पूरे देश में जातिगत जंगन्ना करवाएंगे और दलित, मुसलिम, पिछड़ा और अती पिछड़ा विरोधी भाजपा को सत्ता से बेदखल करेंगे तो आपने सुना लालू जी का ये ट्वी और लालू यादव जिस विश्वास के साथ आत्म विश्वास के साथ बोल रहे हैं कि केंद्र में जब उनकी सरकार बनेगी तब वो बीजेपी को हटाएंगे और बाकी सभी देश में जो है पूरी वो जातिगत जंगणना कराएंगे कमुबेश वही बात जो राहूल गांधी कहते आए हैं बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी इसे एतियासिक शन बताया है उन्होंने कहा है कि अब सरकार की नीतियां और नियाद दोनों ही जाती आधारित सर्वे के इन आकड़ों का सम्मान करेंगे राहूल गांधी ने भी आज एक खास ट्वीट किया है आईए वो भी देख लेते हैं राहूल गांधी कहते हैं कि बिहार की जातिगत जन्गन्ना से पता चला है कि वहाँ OBC प्लस SC प्लस ST 84 प्रतीशत हैं केंद्र सरकार के 90 सचिवों में से सिर्फ 3 OBC हैं जो भारत का मात्र 5 प्रतीशत बजट संभालते हैं इसलिए भारत के जातिगत आकड़े जानना जरूरी है जितनी आबादी उतना हक ये हमारा प्रण है तो राहूल गांधी जो है वो प्रण की बात कर रहे हैं प्रण याने संकल याने वो एक वादा कर रहे हैं खुद से और देश की जनता से कि जब उनकी सरकार आएगी तो वो जातिगट जंगणना कराएंगे ताकि ये बता सकें कि किसको कितना हक मिलना चाहिए किसकी कितनी आबादी है राहुल गांधी अभी जब MP में थे तो आपको याद होगा कि उन्होंने वहाँ भी यही कहा था और वो अभी पूरे देश में यही कहते आ रहे हैं कि हमको X-ray कराने की जरूरत है X-ray याने जिससे पता चले कि इस देश में किस जाती की कितनी आबादी है और उस जाती को उस हिसाब से उसका हक मिल रहा है कि नहीं बलकि मध्यप्रदेश में तो राहूल गांधी ने बाकाइदा एलान कर दिया कि वो जब सत्ता में आएंगे तो पूरे देश में जातिकत जंगणना कराएंगे राहूल गांधी की ये बाइट भी हम सुन लेते हैं हिंदुस्तान में OBC है, दलित है, जैन्रल है, आधिवाची है मखर जब हम सवाल पूच्छते हैं OBC कितने है General कितने है दलित कितने है , आधिवाची कितने है कोई जवाब नि दे पाता भायां,альная OBC कितने हैं हिंदुस्तान में कोई नहीं दे सकता तो मैं ये कह रहा हूँ कि अब वो समय आ गया है कि हमें हिंदुस्तान का एक्सरे करना है ये पता लगाना है कि अगर 90 अपसर हिंदुस्तान को चला रहे हैं और उसमें से 5% बागीदारी OBC को मिल रही है तो क्या OBC की आबादी 5% है क्या हो इनी सकता तो अगर उनके अबादी 5% नहीं है अगर उनके अबादी 50% है तो उनका 5% बजट पे कंट्रोल क्यों है उनका 50% बजट पे कंट्रोल क्यों नहीं है राउल गांदी के तीखे सवालों से दोस्तों BJP हमेशा परिशान रहती है और आज तो उन तीखे सवालों के जवाब भी कम से कम बिहार से तो मिली गए कि OBC के आबादी कितनी है वहाँ पर EBC याने जो अती पिछड़ा वर्ग है वो कितने है हिंदू कितने है, मुसलिम कितने है, इसाही कितने है, कुर्मी कितने है ये तमाम जो जातियों के आखड़े आज बिहार सरकार ने जारी कर लिया याने एक बार फिर इंडिया के कारण देश की सियासत में हल चलमज गई है मैं या इंडिया की बात इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जब से इंडिया का गठन हुआ है तब से OBC आरक्षन के मुद्दे ने और तेजी पकड़ लिया आपको याद होगा कि राहूल गांधी तो करनाटक चुनाओं के समय से जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी की बात कहते रहे है अभी महिला आरक्षन के वक्त भी उन्होंने इस मुद्दे को उठाया और फिर अभी आपने ये जो बाइट सुनी कि शाजापुर में जैसे उन्होंने एलान किया कि सरकार में आते ही जातिगट जंगनना कराएंगे दरसल राहुल ने OBC पॉलिटिक से BJP को घेरने की पूरी तयारी कर ली है दोस्तों आप जानते हैं कि अगले साल जन्वरी महिने में ये चर्चा है कि आयोध्या में राम मंदिर का उधगाटन मोधी जी कर देंगे तो हिंदुत्व और राश्रवाद से अब भी BJP अपने लिए चुनावी खात पानी जुटा रही है यूपी और बिहार जैसे राज्यों में ओम प्रकाश राजभर, जीतन राम मान जी, अनुप्रिया पटेल, संजय निशाद की पार्टियों से इसी पार्टियों से गड़बंदर कर, BJP ने वोटों के लिहाद से मजबूत सामाजिक समीकरण भी अब तक अपने पाले में कर रखा था लेकिन अब इन सब की कार्ट के लिए राहूल के नेतरित्व में कॉंग्रेस जो है, OBC राजनेती के भरोसे अब जो है, मोधी को और BJP को पचाड़ने में लगी हुई है मोधी खुद को तो पिछड़ी बिरादरी का बताते रहे हैं और आपको याद होगा कि जब राहूल गांधी के पर जो मोधी सरनेम को लेकर मानहानी का दावा हुआ तब भी ये लगा कि बहुत BJP ने इस मुद्दे को उच्छाला कि राहूल जो है वो OBC का अपमान कर रहे ह हाला कि ये जो मुद्दा है ये BJP पर उल्टा पड़ गया तो जब से BJP सत्ता में आई है जातिकत जंगणना से बचती रही है जबकि दस साल पहले जब BJP विपक्ष में थी तब उसके नेता खुद इसकी मांग करते थे BJP के नेता गोपिनात मुंडे ने संसद में 2011 की जंगणना से ठीक पहले 2010 में संसद में कहा था यानि जब BJP विपक्ष में थी तब कहा था कि अगर इस बार भी जंगणना में हम OBC की जंगणना नहीं करेंगे तो OBC को सामाजिक नयाय देने के लिए और 10 साल लग जाएंगे हम उन पर अन्याय करेंगे तो गोपिनात मुंडे ने जो बात कही थी कि OBC को न्याय देना है वरना अन्याय हो जाएगा हम 10 साल और पीछे उनको कर देंगे 10 साल तो बीद गए दोस्तों और BJP ने कभी ये OBC बाकी जातिकत जंगणना की बात ही नहीं की और आपको एक बात पिछले सरकार में जब राजनात सेंग ग्रिह मंत्री थे याने मोधी सरकार के पहले कारेकाल में उस समय 2021 की जंगणना की तयारियों का जायजा लेते समय 2018 में एक प्रेस्विक ग्यप्ती में सरकार ने माना था कि OBC पर डेटा नई जंगंडा में एकत्रित किया जाएगा लेकिन अब सरकार अपने पिछले वादे से संसद में ही मुकर गई है तो वादों से मुकरले की अपनी परंपरा को बीजेपी ने या युकों की मोदी ने कायम रखा है लेकिन क्या बिहार में हुए इस डेवलप्मेंट के बाद अब बीजेपी के लिए सियासी मैदान में जातिगत आरक्षन के मुद्दे पर या जातिगत जंगन्ना के मुद्दे पर टिकना संभव हो पाएगा आज का एक ये बड़ा सवाल है और दूसरा सवाल ये है कि क्या बिहार ने देश को फिर से एक नई सियासी